Good morning everyone. आज हम Class-4 में English में Birbal caught the thief lesson 14 read करेंगे, जो कि एक बहुत प्यारी सी कहानी है। Birbal caught the thief, Birbal ने चोर को पकड़ लिया। थीफ मीन्स चोर और कॉट मीन्स पकड़ा या पकड़ लिया। बीरबल ने चोर को पकड़ लिया। और लेसन में सबसे पहले है Pre- reading. इसमें दो क्वेश्चन हैं। How do you feel when some some of your belongings are lost? Your belongings यानी कि तुम्हारी कोई चीज़ आर लॉस्ट खो जाती हैं, तो how do you feel, आप क्या कैसा महसूस करते हैं? तो कैसा महसूस करते हैं, क्या लिखेंगे? I feel sad, मैं उदास या बुरा महसूस करता हूँ। When some of my belongings are lost, जब मेरी कोई चीज़ खो जाती है। और सेकंड क्वेश्चन है, if you suspect somebody, अगर तुम्हें किसी पर संदेह होता है, शक होता है, what would you do, आप क्या करेंगे? तो क्या करेंगे? I would complain against him in the police station. क्या करेंगे? उसकी शिकायत हम पुलिस स्टेशन में करेंगे। और चलिए अब हम रीड करेंगे ये story. Once there was a rich merchant, एक बार एक अमीर व्यापारी था। He lived in a small village surrounded by a forest. वह एक छोटे से गांव में जो कि जंगल से घिरा हुआ था उसमें रहता था। He had many servants in his big house. उसके बड़े से घर में बहुत सारे नौकर थे। वन नाइट, एक रात, when the merchant was sleeping, जब व्यापारी सो रहा था, someone entered his room quietly, उसके कमरे में चुपचाप से कोई घुसा, and stole his precious diamonds, और उसके कीमती हीरे चुरा लिए। इन द मॉर्निंग, सुबह, when the merchant woke up, जब व्यापारी जागा, he found his diamonds stolen, तो उसको पता चला कि उसके डायमंड यानी कि हीरे चुरा लिए गए हैं। He inquired about them from his servant.
इसके लिए उसने अपने नौकरों से पूछताछ की। But they denied having any information. परंतु उन्होंने कोई भी जानकारी होने से इनकार कर दिया, मना कर दिया। डिनाइड मीन्स मना कर दिया। The merchant suspected that the thief was one of his servants. व्यापारी को संदेह था कि चोर उसी का कोई नौकर है। So he went to the court of King Akbar and narrated the whole incident. इसलिए वह राजा अकबर के दरबार में गए, गया और वहाँ पर सारी घटना का वर्णन किया, सारी घटना बताई। Akbar asked Birbal to help the merchant find his lost diamonds. Akbar ने बीरबल को व्यापारी के खोए हुए हीरे तलाश करने में उसकी सहायता करने के लिए कहा। The next morning, the next day, Birbal went to the merchant's house. अगले दिन बीरबल व्यापारी के घर गया and asked all his servants who had stolen the merchant's diamonds last night. और उसने सारे नौकरों से पूछा कि व्यापारी के हीरे पिछली रात को किसने चुराए थे। अगेन दोबारा, एवरीबडी डिनाइड, हर एक ने मना कर दिया। Birbal thought for a moment. Birbal ने एक क्षण के लिए सोचा। And when gave a and then gave a stick of equal length to all servants of the merchant. और उसने फिर सभी नौकरों को, सब व्यापारी के सभी नौकरों को एक बराबर लंबाई की एक एक छड़ दी। And he said to them, और उसने उनको कहा, the stick of the real thief will be longer by two inches tomorrow. असली चोर की छड़ी कल तक दो इंच बड़ी हो जाएगी। All of you should be present here again tomorrow with your stick. तुम सबको कल फिर यहाँ अपनी छड़ी के साथ हाजिर होना पड़ेगा।
All the servants went to their homes. सभी नौकर अपने घर चले गए and gathered again at the same place the next day. और अगले दिन उसी जगह सभी इकट्ठे हो गए। Birbal asked each one of them to show him their sticks. और बीरबल ने उनमें से हर एक को अपनी छड़ी उसे दिखाने के लिए कहा। One of the servants had his stick shorter by two inches. नौकरों में से एक की छड़ी दो इंच छोटी थी। As As soon as Birbal saw the servant's stick, he shouted. जैसे ही बीरबल ने उस नौकर की छड़ी को देखा वह चिल्लाया। He shouted, वह चिल्लाया। Catch him, उसे पकड़ो। He is the thief, वह चोर है। The thief fell at Birbal's feet. चोर बीरबल के पैरों में गिर गया, पड़ गया। Birbal took him to the merchant. Birbal उसे व्यापारी के पास ले गया। लेटर, बाद में, द मर्चेंट आस्क्ड बीरबल, व्यापारी ने बीरबल से पूछा, How did you catch the thief? आपने चोर को कैसे पकड़ा? बीरबल सेड, बीरबल ने कहा, The thief had already cut his stick by two inches in the night, fearing that the stick would have grown longer by two inches. कि चोर ने पहले ही रात को अपनी छड़ी दो इंच काट ली थी। उसे यह डर था कि उसकी छड़ी दो इंच लंबी हो जाएगी। Thus the trick to catch the guilty thief worked well. इस प्रकार दोषी चोर को पकड़ने का दांव ठीक काम कर गया। तो प्यारे बच्चों, ये थी एक बीरबल की कहानी, जिसने इस कहानी में क्या किया, एक व्यापारी के चुराए हुए हीरो को ढूंढा और उसके चोर को पकड़ लिया। तो इस कहानी को ध्यान से सुनिए और लेसन को रीड करके और इसके ट्रांसलेशन करने की कोशिश कीजिए।